हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं नेचुरल सैंड और आर्टिफिशियल सैंड के बारे में। दोनों क्या होती है और हम किस तरह से इसका यूज़ कर सकते हैं, ये आप इस वीडियो में बिल्कुल अच्छे से समझ सकते हैं। एक्चुअल जो नेचुरल सैंड है वो हमारी आती है रिवर से, यानी कि नदी से, और जो आर्टिफिशियल सैंड होती है वो हम स्टोन डस्ट से बनाते हैं। यानी कि यहाँ पर आपको एक चीज़ बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी है कि स्टोन डस्ट आर्टिफिशियल सैंड हो जाता है और जो नेचुरल सैंड होता है वो आता है हमारा रिवर से, यानी कि जिसको हम रेती बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं उसको और मैक्सिमम उसे उसको ही यूज़ करते हैं। आज के वीडियो में हम इसी को समझेंगे कि आप किस तरीके से किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, कैसे आपको यूज़ करना चाहिए। सीधा हम वीडियो में चलेंगे। इससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। साथ ही साथ आप हाउस प्लान का चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, लिंक आपको जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी नीचे। फ्रेंड्स, सबसे पहले जो हम नेचुरल सैंड यूज़ करते थे पहले, तो हम जैसे कि अगर आप मान लीजिए प्लास्टर है तो प्लास्टर में हम नेचुरल सैंड यूज़ करते थे, जिसमें हम कुछ उसमें बारीक जो रहता था पार्टिकल उसको यूज़ करते थे, कुछ मोटा जिसे हम बजरी भी कहते थे। ये मैं सिंपल भाषा में बता रहा हूँ और ऐसा कोई ये बुक में नहीं है, ये प्रैक्टिकल बेसिस है। आप भी अगर वर्क करते हैं तो आप भी इसे बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। और अगर आप बहुत दिनों से वर्क कर रहे हैं और आपने भी अगर यूज़ किया है नेचुरल सैंड और आर्टिफिशियल सैंड दोनों, तो आपके एक्सपीरियंस आप हमें कमेंट्स बॉक्स पे ज़रूर बताएं कि किस तरह किस तरीके से आपने यूज़ किए हैं और कैसे उसका आपको एडवांटेज मिला है या फिर कौन-कौन से फ़ायदे हो सकते हैं। हम बात कर रहे हैं अभी नेचुरल सैंड। हम अगर जैसे प्लास्टर करते हैं तो बहुत सारी जगह ऐसा होता है कि हम पहले जो डस्ट होता है यानी आर्टिफिशियल सैंड, उससे हम एक प्लास्टर करते हैं, उसके बाद जो रिवर सैंड होती है उससे प्लास्टर करते हैं, जिससे क्या होता है कि हमारा प्लास्टर के क्रैक्स वगैरह के चांसेस बहुत ही कम हो जाते हैं। अब हमें किस तरीके से यूज़ करना चाहिए, अगर मैं प्लास्टर की बात करूं तो प्लास्टर में आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारी ऐसी जगह हैं जहां पर हम उसको ईंटों की जुड़ाई यानी कि ब्रिक मशीनरी में भी हम उसे यूज़ करते हैं। किस तरीके से, जो स्टोन डस्ट होता है वो बहुत अच्छी स्ट्रेंथ का होता है, क्योंकि अगर आप गिट्टी यानी कि एग्रीगेट का यूज़ कर रहे हैं तो उसमें जो स्ट्रेंथ होती है, अगर उसके पार्टिकल रहेंगे तो वो भी एक बहुत अच्छा बॉन्ड बनाते हैं और स्ट्रेंथ बहुत अच्छी होती है। अब हम बात करते हैं कहाँ कहाँ आप यूज़ में कर सकते हैं। नेचुरल सैंड का आप सभी लोग आसानी से जानते हैं और बहुत पहले से आप वर्क करते आए हैं तो आप समझते हैं कि वो हर जगह यूज़ होती है। अब हम बात करते हैं डस्ट की, जो कि आर्टिफिशियल सैंड होता है, स्टोन का डस्ट, तो वो हम ब्रिक वर्क की जुड़ाई में यूज़ कर सकते हैं, प्लास्टर में यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो हम मोटा प्लास्टर करते हैं उसमें यूज़ कर सकते हैं, उसको बारीक प्लास्टर में हम यूज़ नहीं कर सकते। उसके बाद हम कंक्रीट वर्क में इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर एक डेढ़ तीन का है तो हम जो एग्रीगेट डालते हैं वो एग्रीगेट तो हमें सेम रखना है, लेकिन जो हम सैंड डालते हैं तो आर्टिफिशियल सैंड और रिवर सैंड का एक प्रॉपर तरीके से आप रेशो बना सकते हैं। अगर आप मिक्स डिज़ाइन वगैरह करते हैं तो आप समझ सकते हैं, या फिर आपका मिक्स डिज़ाइन से आता होगा। तो अगर आप चाहते हैं कि मिक्स डिज़ाइन होता क्या है, इसे किस तरीके से हम समझ सकते हैं, तो आप हमें कमेंट्स करके बताएं, जिससे मिक्स डिज़ाइन पर भी हम वीडियो लेकर आएँ कि किस तरीके से आप कर सकते हैं और क्या होता है ये। फ्रेंड्स, दोनों में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, लेकिन आजकल जो आपको कॉस्टली कम पड़ती है, यानी कि जो सस्ती पड़ती है, वो होता है स्टोन डस्ट, आर्टिफिशियल सैंड। आप इसे यूज़ कर सकते हैं, इसमें कहीं से कहीं तक कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। साथ ही साथ आप इसमें मिक्स करके नेचुरल सैंड जो हमारी रिवर से आती है, नदी से आती है, वो भी सैंड यूज़ कीजिए, वो रेत भी यूज़ करेंगे आप तो बहुत अच्छा एक बॉन्ड बनता है। तो इस तरीके से आप दोनों को मिक्स करके यूज़ कर सकते हैं, आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आपकी कोई क्वेरीज होती है तो आप हमें इंस्टाग्राम पर लिंक आपको नीचे मिल जाएगी, उस पर मैसेज कर सकते हैं। आपके कुछ सुझाव हैं तो आप हमें कमेंट्स करके दे सकते हैं। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं, और अगर अच्छा लगा तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।